Hello everyone, welcome back to my channel English with trick.
आज हम स्टार्ट करेंगे G सेक्शन और ये हमारा रिलेटेड है मैरिज से। ओके, तो देख लेते हैं फर्स्ट नंबर से अगेन क्या है ये फर्स्ट नंबर का, the practice of having extra marital relations, मतलब विवाह के बाद यानी शादी के बाद भी अगर आप किसी और से संबंध रख रहे हैं तो वो आपका क्या कहलाया जाता है, उसे हम कहते हैं एडल्ट्री। देखिए अब ये जो है ये हस्बैंड वाइफ है, ठीक है। अभी क्या कर रही है मैडम, ये बैठी तो इनकी आगोश में है लेकिन हाथ किसका पकड़े हुए हैं, किसी और पर्सन का, तो वही क्या हो गया आपका एडल्ट्री हो गया। ओके, नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट हमारा सेकेंड नंबर का क्या है, सेकेंड नंबर का an allowance paid to wife on divorce, तलाक पर जो पत्नी को धन दिया जाता है या जो भी गुजारा भत्ता दिया जाता है उसे हम क्या कहते हैं, हिंदी में बोला जाता है निर्वाह निधि या गुजारा भत्ता और इंग्लिश में बोला जाता है एलिमनी। अब ये देखिए ये क्या है, ये हस्बैंड वाइफ है। अभी हस्बैंड क्या कर रहा है, ये मनी दे रहा है किसको, वाइफ को अपनी, इसे कहते हैं एलिमनी। ओके, नेक्स्ट देख लेते हैं, नेक्स्ट है हमारा थर्ड नंबर का, क्या है थर्ड नंबर का, the practice of having two wives और हस्बैंड एट अ टाइम, एक ही समय में दो पति या दो पत्नियां रखने की प्रथा क्या कहलाती है, उसे हम कहते हैं बायगैमी यानी कि द्विविवाह। अब ये देखिए मिस्टर एक ही हैं लेकिन इनकी मिसेस कितनी है, ये दो हैं। ओके, नेक्स्ट हमारा फोर्थ नंबर का क्या है, फोर्थ नंबर का a state of abstention from marriage, विवाह से विरत रहना यानी जिसको शादी ही नहीं करनी उसको हम क्या कहते हैं, उसको हम हिंदी में बोलते हैं ब्रह्मचर्य और इसके लिए one word यूज़ किया जाता है सेलिबेसी। ओके, अब देखिए पिक्चर देखिए, अब ये मैन है ये वुमेन है, अब इन दोनों को क्या है एक दूसरे का साथ नहीं चाहिए, ठीक है, इसलिए ये यहाँ पे क्रॉस बना हुआ है। ओके, नेक्स्ट देख लेते हैं, नेक्स्ट है हमारा फिफ्थ नंबर का, क्या है फिफ्थ नंबर का, live in relationship a man and a woman living without being married, मतलब बिना शादी के जब एक स्त्री और पुरुष साथ में रहते हैं तो उसे हम क्या बोलते हैं, उसे हम बोलते हैं कॉन्कुबाइनेज। ओके, आई होप सारी चीज़ें समझ में आ गई हों, क्लियर हो गई हों, और अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना मत भूलिएगा। Thank you, thank you very much.